हाय गाइस, आज है ट्वेंटी एट्थ ऑफ फेब यानी कि मंथ का सबसे आखिरी दिन, और आज एक बार फिर से हम देखने वाले हैं कि फाइव ई एम एस सेटअप ने बैंक निफ्टी में किस तरीके से परफॉर्मेंस आज दी। और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि आज का जो मार्केट था वो बहुत ही ज़्यादा ऊपर नीचे वॉलेटाइल था, और इस वॉलेटाइल मार्केट के अंदर आप साइकोलॉजी को कैसे कंट्रोल्ड में रखते हैं वो चीज़ भी आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ ही साथ आपको पूरे मंथ का जो बैक टेस्टिंग का डेटा है फेब मंथ का, आज का डेटा इंक्लूड करने के बाद मैं आपको शो करने वाला हूं कि ओवरऑल रिजल्ट कैसा रहा। और जैसा कि बहुत सारे लोगों ने बोला कि मार्च मंथ में भी हम कंटिन्यू रखें इस बैक टेस्टिंग को, तो वो मैं कंटिन्यू रखूंगा। साथ ही साथ जो फेब मंथ का डेटा मेरे पास कलेक्ट हो गया है उसके अंदर मॉडिफिकेशन करके देखेंगे कि हम अपने विनिंग के रेट को कैसे बढ़ा सकते हैं और जो लॉस हो रहा है उसको हम कैसे कम कर सकते हैं। तो वो मॉडिफिकेशन जो है अब मैं फेब मंथ के डेटा में कर सकता हूँ क्योंकि वो मेरे पास एक्सेल शीट में अवेलेबल है। तो सबसे पहले देखते हैं कि आज मार्केट जो है जब ओपन हुआ तो हमें एंट्री कहाँ मिली। तो यहाँ पे देखोगे ये वाली जो कैंडल है, बड़ी वाली ग्रीन कैंडल, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ और उसके बाद आप बैक टू बैक देखोगे तो एक मार्केट जो है एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनाता जा रहा था और काफ़ी बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा था। ये वॉलेटाइल बहुत ज़्यादा था, दोनों तरफ से जो हमारे एसएल्स जो है वो हिट हो रहे थे। तो जिन लोगों की भी साइकोलॉजी वीक होगी वो लोग यहाँ पे जो है पोजीशन या तो बना नहीं रहे होंगे या बना रहे होंगे तो डर के मारे फियर की वजह से वो पोजीशंस को वहाँ पे काट रहे होंगे। तो फाइनली हम फाइव ई में सेटअप का वेट कर रहे थे, कहीं तो हमें एंट्री मिले। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो कैंडल है बारह बीस की, इसको बारह पच्चीस वाली कैंडल ने लो को ब्रेक किया और यहाँ पे हमें एंट्री मिली। और जैसे हम यहाँ पे एंट्री लेते हैं हमारा स्टॉप लॉस तकरीबन तकरीबन इकतीस पॉइंट का था स्पॉट के चार्ट पे, और यहाँ से मार्केट नीचे गया। बिल्कुल नीचे जाने के बाद हमारे टारगेट के पास आते आते इसने यहाँ से रिवर्सल ले लिया। ये कैंडल का विक अगर आप देखोगे तो ये रिवर्सल वाला है कि मार्केट नीचे आके इतना बड़ा लो बना के फिर से ऊपर चला गया। अब यहाँ पे वीक साइकोलॉजी अगेन अगर आपकी होती तो आप यहाँ पोजीशन काट देते, ठीक है, बहुत सारे लोग यहाँ पे यही करेंगे। लेकिन रूल मार्केट का रूल है, अगर आपने कोई एसएल डिसाइड किया है तो जब तक एसएल ना हिट हो जाए तब तक आप बाजार से निकलेंगे नहीं। तो या तो टारगेट हिट हो या एसएल हिट हो, और या तो फिर तीन बजे मार्केट में आप देखोगे बीच में अगर कहोगा तो आप मैनुअली जो है स्क्वायर अप करोगे। तो यहाँ पे आप देखो एसएल हिट होने के साथ साथ यहाँ पे जो है बिल्कुल दस बीस पॉइंट से बच गया था, दोबारा से मार्केट जो है नीचे की तरफ आया, फिर टारगेट के पास पहुंचने के बाद दस पॉइंट नीचे टारगेट को छोड़ के रिवर्स हो गया। क्या ऐसे में हमें मार्केट से निकल जाना चाहिए? आंसर इज नो। दोनों में से किसी एक चीज़ को हम हिट होने का वेट करेंगे। दोबारा हमारे एसएल के पास में आता है और दस पंद्रह पॉइंट के पास से फिर नीचे चला जाता है। तो इस तरीके से बाजार ने कई बार दोनों तरफ के एसएल्स को हिट किया ऊपर नीचे करते हुए, लेकिन हम मार्केट में टिके रहे। हमारी एनालिसिस एक तो प्राइस एक्शन के बेस पे थी, ये वाली जो ट्रेंड लाइन है, ठीक है, और दूसरा हमारा ये था कि अब फाइव ई एम ए के सेटअप से जब हमने एंट्री ले ली है तो हम एसएल लेके ही निकलेंगे इसमें, अगर निकलेंगे तो।
हम वेट करते रहे और यहाँ पे आप देखोगे तो फाइनली इस जगह पे आने के बाद मार्केट धीरे धीरे वीक पड़ रहा था और इसने यहाँ पे हमारा टारगेट को हिट कर दिया। और टारगेट हिट करते ही हम बाहर निकल गए, हमने वेट नहीं किया, ये एक दो ये तीन कैंडल जो नीचे की बनी हमने इसका जो है मोमेंटम का फ़ायदा नहीं लिया, हम अपने वन इस टू थ्री के टारगेट में निकले as per the rule. Now condition is, अब इन ये जो हमारा विनिंग का ट्रेड था, इस विनिंग ट्रेड की प्रोबेबिलिटी को और इस विनिंग ट्रेड का जो अमाउंट है उसको कैसे इंक्रीज़ किया जाए, on that data I will be working. जो भी मेरे पास फेब मंथ का पूरा डेटा है उस पर हम काम करेंगे कि इसको इंक्रीज़ कैसे किया जा सकता है। आज का डेटा अगर हम इंक्लूड करते हैं एक्सेल शीट पे तो यहाँ पे देखें तो हमारा स्टॉप लॉस था 31 पॉइंट का स्पॉट के चार्ट पे और टारगेट हमारा था 93.10, ऑलमोस्ट 93 पॉइंट स्पॉट के चार्ट पे, जिसको ऐड कर दिया गया है शीट पे। और इसको लेकर के अगर हम डेटा देखें तो फिर से मैं बता दूं, बैंक निफ्टी पे हम ट्रेड कर रहे थे, बैक टेस्टिंग कर रहे थे, रियल ट्रेड ये नहीं था। वन लॉट पे हमने पूरे मंथ ट्रेड करके देखा, वन इस टू थ्री का टारगेट रखा, पी एन एल हमारा नौ हज़ार पाँच सौ चौरासी बढ़ा, दस हज़ार की कैपिटल इसके अंदर इन्वेस्ट होगी ऑन एन एवरेज, जिसमें ब्रोकरेज हमारी अट्ठाईस सौ रुपये की लगती है और नेट पी एन एल जो निकल के आता है वो छः हज़ार सात सौ चौरासी का निकल के आता है। अब ये अगर हम इंक्रीज़ माने दस हज़ार पे तो सिक्सटी सेवन परसेंट के आसपास इंक्रीज़ है। एक मंथ में सिक्सटी सेवन परसेंट का इंक्रीज़ आपके कैपिटल पे। ये तभी पॉसिबल है जब आप एक स्ट्रैटेजी पे ट्रस्ट करके उसको लगातार यूज़ करते जाते हैं, और अगर वो स्ट्रैटेजी प्रॉपर काम नहीं कर रही है तो उसके अंदर आप थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप स्ट्रैटेजी बदल दें और उस पर भरोसा ना करें, ठीक है। तो सिक्सटी सेवन परसेंट का इंक्रीज़। अगर मैं प्रॉफिट काउंट की बात करूं तो टोटल चालीस ट्रेड थे, जिसमें से चौदह ट्रेड के अंदर प्रॉफिट हुआ, छब्बीस ट्रेड के अंदर लॉस हुआ। तो अगर आप रेशियो देखोगे कि प्रॉफिट कितनी बार हुआ, चौदह बार, और लॉस हुआ छब्बीस बार, ऑलमोस्ट डबल है लॉस का जो काउंट है, लेकिन फिर भी आप प्रॉफिटेबल हैं सिक्सटी सेवन परसेंट के प्रॉफिट गेन के साथ में। विनिंग परसेंटेज आपकी ओनली थर्टी फाइव परसेंट, यानी सिक्सटी फाइव परसेंट टाइम जो है आप लूज़ कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि आपका टारगेट वन इस टू थ्री का है, जो आपको इतनी बार लूज़ करने के बाद भी आपको जो है बचाता है मार्केट में और आपके कैपिटल को प्रोटेक्ट रखता है। So this was the back testing data of five E M A for the month of Feb. अगले मंथ भी मैं कंटिन्यू रखूंगा जैसा कि आपकी रिक्वेस्ट है, और इस फेब मंथ के डेटा पे जैसा कि मैंने बताया कि मैं जो है मॉडिफिकेशन की कोशिश करूंगा कि इस सिक्स सेवन एट फोर का जो अमाउंट है इसको और कैसे इंक्रीज़ किया जाए कि ऑलमोस्ट ये एटी परसेंट या एटी फाइव परसेंट तक जा सकता है कि नहीं। And I will be sharing the update in the upcoming videos. So अगर वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा और इस तरह की बैक टेस्टिंग आपके लिए फ़ायदेमंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ज़रूरी है क्योंकि उससे वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँगा आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाएगा। और ये तीनों ही चीज़ें जो हैं चैनल को बहुत लॉन्ग रन में जो है सपोर्ट करती हैं। So I will meet you in the next video. Till then take care and keep learning new things as always.